Hello, welcome to studynatic. मैं हूं पूजा मेहता और मेरे यूट्यूब चैनल studynatic पर आप सभी स्टूडेंट्स का वेलकम है। देखो बच्चों, class 11 की accounting पढ़ रहे हैं जिसमें हम रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर को समझ रहे हैं। इसका एक लेक्चर नहीं, दो लेक्चर मैं पहले प्रिपेयर कर चुकी हूँ। यदि आप बेसिक से जानना चाहते हैं कि भैया बिल्कुल स्टार्टिंग से जानना है आपको रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर को, तो आप वो वीडियोस जाकर देख सकते हैं। लेकिन सिर्फ आज यहाँ पर आप टू साइडेड एरर को समझने आए हैं तो भी आपके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है। जैसा कि हमने हमारे प्रीवियस वीडियो में पढ़ा, if we find error before preparation of trial balance. देखिए, रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर्स को हम दो तरीके से पहचान सकते हैं, या तो ट्रायल बैलेंस बनाने से पहले पहचान सकते हैं या ट्रायल बैलेंस बनाने के बाद पहचान सकते हैं। अभी यहाँ पर हम जो पढ़ रहे हैं वो ट्रायल बैलेंस बनाने के पहले जब हम पहचान लेते हैं गलती को, तो उसमें हम किस तरह से सुधार कर सकते हैं वो समझ रहे हैं। वन साइडेड एरर हमने सीख ली है जिसमें सिर्फ एक गलती होती है, डेबिट की गलती होती है या क्रेडिट की गलती होती है, जिससे क्या होता है सिर्फ एक अकाउंट इफेक्ट होता है। लेकिन यहाँ पर टू साइडेड एरर आज हम समझेंगे जिसमें क्या होता है, डेबिट भी इफेक्ट होता है और क्रेडिट भी इफेक्ट होता है। तो यहाँ पर मैं लिखती हूँ टू, ये सेकंड पॉइंट है, फर्स्ट हम पढ़ चुके हैं two sided error which affect both debit and credit. Clear? अब इसमें भी कुछ पॉइंट्स इंक्लूड होते हैं। जैसा कि आप समझ गए कि यदि हमने गलती करी है तो उससे डेबिट में भी गलती हो गई है और क्रेडिट में भी गलती हो गई है, पर इन्हें भी फोर पॉइंट्स में डिवाइड किया गया है। सबसे पहला पॉइंट क्या है? एरर ऑफ रिकॉर्डिंग। ठीक है। सेकंड पॉइंट क्या दिया हुआ है? Error of posting in wrong account. Error of posting in wrong account. Next दिया है एरर ऑफ प्रिंसिपल, और फोर्थ नंबर दिया हुआ है एरर ऑफ ओमिशन। क्लियर हुआ? टू साइडेड एरर भी चार तरीके से हो सकती है। अब हम यहां पर सबसे पहली एरर ऑफ रिकॉर्डिंग को समझेंगे। एरर ऑफ रिकॉर्डिंग क्या होता है, जिसमें हम डेबिट में भी गलती कर देते हैं और क्रेडिट में भी गलती कर देते हैं। क्या होता है इससे, जो ट्रायल बैलेंस है उसका टोटल तो बराबर आ जाता है लेकिन गलत बराबर आता है। क्यों? क्योंकि आपने दोनों साइड गलती करी है। यहाँ पर मैं एक एग्जांपल दूंगी, जैसे हमने रोहन को सामान बेचा, गुड्स सोल्ड टू रोहन, ठीक है, कितने का बेचा? ट्वेंटी थाउजेंड का बेचा। ठीक है, अभी हम यहाँ पर एरर ऑफ रिकॉर्डिंग समझ रहे हैं। ट्वेंटी थाउजेंड का बेचा, लेकिन मैंने एंट्री तो सही करी। क्या एंट्री करी मैंने? Rohan account debit to sales account. ये एंट्री तो मैंने सही करी है, लेकिन यहाँ पर जो अमाउंट है वो मैंने बीस हजार की जगह दोनों जगह दो हजार रुपये अमाउंट लिख दिया है। डेबिट में भी गलत अमाउंट लिख दिया है, क्रेडिट में भी अमाउंट गलत लिख दिया है। तो ये क्या हो गई? मेरी एरर ऑफ रिकॉर्डिंग की गलती हो गई। अमाउंट कितना था? बीस हज़ार था, लेकिन मैंने लिख कितना दिया? दो हज़ार। तो कितना कम लिख दिया मैंने? अठारह हज़ार कम कर दिया ना। अब भैया लेकिन मेरे, मुझे क्या हुआ, मैं ट्रायल बैलेंस बना रही थी, उससे पहले ही मुझे, मैंने ये गलती पकड़ ली। मुझे पता चल गया कि मैंने यहाँ पर गलती कर दी है और मैंने यहाँ पर बीस हज़ार की जगह दो हज़ार लिख दिया है। अब मैंने ट्रायल बैलेंस अभी बनाया नहीं है, उससे पहले ही मैंने इस गलती को पकड़ लिया है। अब वो सुधार कैसे करेंगे? अमाउंट तो हमने लिख दिया है कम, लेकिन अमाउंट है ज़्यादा। कितना ज़्यादा है पहले तो हम वो देखेंगे। तो हम क्या करेंगे, बीस हज़ार में से पहले अठारह हज़ार को, बीस हज़ार में से हम पहले दो हज़ार को माइनस करेंगे तो कितना अमाउंट अभी बैलेंस है लिखना, अठारह हज़ार। लिखा कम है और अठारह हज़ार ज़्यादा लिखना है, उसमें हमें क्या करना है, बीस हज़ार लिखना था, दो हज़ार लिखा तो अठारह हज़ार अभी बचा है। तो हमें कुछ नहीं करना है, हमें वापस जनरल एंट्रीज की तरफ जाना है और यही एंट्री को हमें दोबारा कर देना है। क्या एंट्री करेंगे हम? Rohan account debit to sales account. लेकिन इस बार हम जो ये एंट्री करेंगे वो किससे, कितने से करेंगे? अठारह हज़ार से करेंगे। एंट्री सेम होगी लेकिन हमें अमाउंट को और ज़्यादा बढ़ाना है, तो वही एंट्री करके यहाँ पर हम कितना अमाउंट लिख देंगे, अठारह हज़ार, और यहाँ पर भी हम लिख देंगे अठारह हज़ार। अब यहाँ पर मैं एक एग्जाम्पल और लूँगी, क्योंकि यहाँ पे अमाउंट था बीस हज़ार, हमने लिख दिया दो हज़ार, तो अमाउंट कम था तो हमने उसमें अठारह हज़ार की एक और एंट्री कर दी। लेकिन यदि इस तरह का कोई क्वेश्चन आता है कि goods sold to Rohan twenty thousand, ठीक है, हम एंट्री कर देते हैं Rohan debit to sales account. कितने की एंट्री कर देते हैं हम गलती से? तीस हजार की। ठीक है, हमने गलती से कितने की एंट्री कर दी? तीस हजार की एंट्री कर दी। तो अब तो भैया हमने ये ज़्यादा एंट्री कर दी ना, अमाउंट था बीस हजार, हमने तीस हजार की एंट्री कर दी। अब हम इसको कैसे सुधारेंगे? हम वापस जाएंगे जनरल एंट्रीज में और इस एंट्री को हम उल्टा कर देंगे। तो अब हम क्या एंट्री करेंगे? हम एंट्री करेंगे sales account debit to Rohan.
और अमाउंट क्या लिखेंगे बच्चों, टेन थाउजेंड। ठीक है, क्योंकि ये एक्सेस हो गया था ना, तीस हजार में से जब हम बीस हजार माइनस करेंगे तो दस हजार रुपये ज़्यादा लिख दिया था, तो अब हमें उसे कम करना पड़ेगा, तो हम इस एंट्री को उल्टा कर देंगे और उस अमाउंट को लिख देंगे। तो इस तरह से इस एरर ऑफ रिकॉर्डिंग को सुधारा जाता है। क्लियर हो गया। सेकंड क्या दिया हुआ है, error of posting in wrong account. ठीक है, थोड़ा सा बोर्ड को क्लीन कर देते हैं, उसके बाद अच्छे से समझेंगे। ये समझ में आ गया ना आपको एरर ऑफ रिकॉर्डिंग। अब जो हम समझेंगे error of posting in wrong account. Clear. अब नेक्स्ट क्या दिया हुआ है, error of posting in wrong account. इसमें क्या हुआ है, हमने जो रिकॉर्डिंग है वो तो सही करेक्ट की है, लेकिन हमने जो पोस्टिंग करी है लेजर में वो हमने गलत अकाउंट में कर दी है। कैसे करा है, एक एग्जाम्पल के थ्रू हम समझते हैं बच्चों। जैसे credit sale, credit sale seventeen hundred to Rohan was posted in Raman account. ठीक है, क्या क्वेश्चन था कि क्रेडिट सेल हुई सत्रह सौ की रोहन को और हमने किसमें पोस्ट कर दी, राम के अकाउंट में पोस्ट कर दी। तो अब एक बात बताइए, जब हम कोई सामान उधार बेचेंगे तो उसकी करेक्ट एंट्री क्या होगी? तो सबसे पहले तो हम करेक्ट एंट्री लिखेंगे, करेक्ट एंट्री। ठीक है, क्या करेक्ट एंट्री होगी बताइए। रोहन को सामान बेचा है ना, तो Rohan debit to sales account. ठीक है, अमाउंट नहीं लिख रहे हैं क्योंकि यहाँ पर सिर्फ हमने गलत एंट्री करी है, अमाउंट की कोई बात नहीं की गई है, एंट्री की बात की गई है कि हमने गलत एंट्री कर दी है। अब हमने रॉन्ग एंट्री क्या करी है, ये तो हमने करेक्ट एंट्री है। ठीक है, अब हमने गलती से क्या एंट्री कर दी है, हमने राम को डेबिट कर दिया है। ठीक है ना, गलती से क्या कर दिया है, राम को डेबिट कर दिया है। तो राम अकाउंट डेबिट, अकाउंट नहीं लिखते बच्चों, है ना, राम डेबिट बोलने में कभी-कभी गलती से निकल जाता है, लेकिन कभी भी कोई भी व्यक्ति का या पर्सन का नाम दिया होता है उसके नाम के आगे आपको अकाउंट नहीं लगाना है। ठीक है, Ram debit to sales account. ठीक है, अब भैया ये हमने गलती कर दी, करना था हमको रोहन के अकाउंट में डेबिट, लेकिन हमने राम के अकाउंट में डेबिट कर दिया। अब हम इसमें सुधार कैसे करेंगे? अब इसकी रेक्टिफाई एंट्री क्या होगी, रोहन को तो हम डेबिट ही करे रहेंगे, रोहन डेबिट, लेकिन जो राम को हमने डेबिट किया था उसको हम क्रेडिट कर देंगे, तो ये हमारी करेक्ट एंट्री हो जाएगी। इसी तरह से गलत एंट्रीज दी हुई होंगी क्वेश्चन में, आपको उसको करेक्ट करना रहेगा, ठीक है। तो ये किसकी हो गई, error of posting in wrong account. अब नेक्स्ट क्या है, एरर ऑफ प्रिंसिपल। प्रिंसिपल की गलती क्या होती है? जैसे कि हम जानते हैं, हमने टाइप्स ऑफ एरर में भी पढ़ा है कि कुछ प्रिंसिपल्स होते हैं, उसी के अकॉर्डिंग हमें जनरल एंट्रीज करनी होती है और फिर लेज़र में पोस्टिंग करनी होती है। जब हम इन प्रिंसिपल्स की गलती कर देते हैं तो उसे एरर ऑफ प्रिंसिपल्स कहा जाता है। टू साइडेड एरर में एरर ऑफ प्रिंसिपल्स क्या होता है वो हम देखते हैं। जब हम क्या करते हैं, जिसे डेबिट करना चाहिए उसे डेबिट नहीं करते, उसकी जगह किसी और को डेबिट कर देते हैं, तो उसे एरर ऑफ प्रिंसिपल कहा जाता है। जैसे यहाँ पर हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, क्या एग्जाम्पल है, मशीनरी परचेज्ड, ठीक है, machinery purchased fifty thousand and wrongly written in purchase book, purchase book, ठीक है। अब ये क्वेश्चन समझ रहे हैं आप, आपने मशीनरी खरीदी पचास हजार की और आपने उसको गलती से परचेज बुक में लिख दिया। इसके लिए आपको पता है, सबसे पहले तो आप एक बात बताइए, जब हम कोई मशीनरी खरीदते हैं तो उसकी एंट्री क्या होती है, machinery account debit to cash account, ठीक है, ये करेक्ट एंट्री होती है, होती है ये करेक्ट एंट्री। लेकिन गलती से क्या एंट्री कर दी है, purchase account debit to cash account, ये रॉन्ग एंट्री कर दी है, ठीक है। अब इसको रेक्टिफाई कैसे करेंगे, गलत एंट्री क्या है, परचेज को डेबिट कर दिया, करना किसको था, मशीनरी को डेबिट करना था। अब इसमें सुधार करेंगे और करेंगे हम रेक्टिफाई एंट्री। रेक्टिफाई एंट्री में क्या होगा, जो मशीनरी है वो तो डेबिट ही रहेगी, तो मशीनरी अकाउंट को क्या कर दिया, डेबिट, और जो परचेज है उसको नीचे ले आए और उसे क्रेडिट कर दिया, ठीक है। करते करते ये और अच्छे से आपको समझ में आ जाएगी। नेक्स्ट होता है error of omission. Error of omission में क्या आता है, आप पूरी तरह से एंट्री करना भूल गए, आपने जनरल में भी एंट्री नहीं की है, तो ऐसी स्थिति में आप क्या करते हैं, आपको कोई सुधार नहीं करना है। आप जब ने जब एंट्री नहीं करी तो आप सुधार क्या करेंगे। जब आपको पता चलता है कि आप ये एंट्री करना भूल गए हैं तो आप कहाँ जाते हैं, डायरेक्ट जनरल एंट्रीज में जाते हैं और वहाँ जाकर इसमें सुधार कर देते हैं। सुधार नहीं करते हैं मतलब वहाँ जाकर इसे लिख देते हैं, ठीक है। तो ये इस तरह से क्या होता है, टू साइडेड एरर होती हैं जो दोनों तरफ इफेक्ट डालती है। इसमें क्या होता है, पहले जो करेक्ट एंट्री है हम वो करते हैं, फिर रॉन्ग एंट्री करते हैं जो हमने करी है, फिर उसे रेक्टिफाई कर देते हैं। तो एरर ऑफ रिकॉर्डिंग हुई या एरर ऑफ प्रिंसिपल हुआ या, या error of posting in wrong account हुआ या एरर ऑफ ओमिशन हुआ, सभी में इसी तरह से एंट्रीज की जाती हैं। तो ये बच्चों हमारी टू साइडेड एरर हो गई। आज आपने इसको बहुत अच्छे से समझ लिया है। अब हम क्या सीखेंगे कि यदि कोई हमें गलती पकड़ में आती है हमारे ट्रायल बैलेंस को बनाने के बाद, उस स्थिति में हम क्या करते हैं, तो हम अगले वीडियो में ये समझेंगे। आज के वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा।